गुजरात के सूरत में कोचिंग सेंटर में आग लगने के बाद से हर कोचिंग सेंटर की चेकिंग की जा रही है। वहीं जब गाजियाबाद के कोचिंग सेंटर का जायजा लिया गया तो ज्यादातर कोचिंग सेंटर्स बंद मिले, जो कि कोचिंग सेंटर्स खुले उनमें छुट्टियां थी। किसी कोचिंग सेंटर में आग पर काबू पाने के इंतजाम थे तो किसी में नहीं थे। वहीं कोचिंग सेंटर में किसी भी इमरजेंसी से निपटने के लिए एंट्रेंस और एग्जिट भी एक ही मिला। यानी कि साफ है, सूरत में इतनी बड़ी घटना होने के बाद भी कोचिंग सेंटर्स के चालक अभी भी लापरवाही बरत रहे हैं। सूरत के उस हादसे ने पूरे देश को दहला दिया, लेकिन उसके बावजूद भी इन शहरों में, क्योंकि ये सिर्फ गुजरात का मामला नहीं है, देश के बड़े-बड़े शहर हैं और दिल्ली एनसीआर में, उत्तर प्रदेश में गाजियाबाद बड़ा शहर है और गाजियाबाद के कोचिंग सेंटर्स में फायर एग्जिट्स नहीं है और इस तरह की इमरजेंसी से निपटने के कोई इंतजामात नहीं है, यानी कि बच्चों की सुरक्षा अभी भी दांव पर है।